नमस्कार दोस्तों, आज हम सीखेंगे एडवांस English ग्रामर। आपने बहुत ही कम देखा होगा कि सब्जेक्ट के साथ डिड का यूज़ होता है। हाँ जी दोस्तों, सब्जेक्ट के साथ जब डिड का यूज़ होता है तो एडवांस ग्रामर बन जाता है और ये होता है हिंदी सेंटेंस के लास्ट में ता ती ते प्लस तो प्लस था थी थे। तो इससे हम पहचानते हैं कि ये कोई काम फोर्स करके किया जाता है, ठीक है ना। जैसे मैं पढ़ाता तो था, मैं पढ़ाता तो था, तो दोस्तों क्या आ गया? ता, तो और था। ये ता इसमें से तो और ये था थी थे। तो हमें क्या करना है, सब्जेक्ट के साथ डिड का यूज करना है। I did, मैं तो था, इसका मतलब हो गया मैं तो था, इसका मतलब ये हो गया। अब पढ़ाना के लिए टीच, I did teach, मैं पढ़ाता तो था। दोस्तों बस इतना ही आपको मुझे प्रैक्टिकल में बताना है और सॉरी बोर्ड में बताना है, अब बाकी मुझे आप सबको प्रैक्टिकल सिखाना है, ठीक है दोस्तों। तो अब हम चलते हैं अपने sentences की ओर। हमारा फार्मूला है सब्जेक्ट did B one और ऑब्जेक्ट। इसको भी हम इरेज कर देते हैं क्योंकि हमें सेंटेंस अपने हिसाब से बनाने हैं, ठीक है दोस्तों। लड़कियां तेज़ दौड़ती तो थी, क्या दोस्तों लिख दूं क्या? लड़कियां तेज़ दौड़ती तो थी, बताइए क्या होगा? लड़कियां तेज़ दौड़ती तो थी, क्या होगा दोस्तों? हाँ जी दोस्तों, पहचान लिया हमने ती, तो और थे। तो हमें क्या करना है? लड़कियां गर्ल्स, ठीक है दोस्तों, गर्ल्स did run fast, ठीक है दोस्तों, गर्ल्स did run fast. फिर नेक्स्ट है मैं English सीखता तो था, बताइए क्या होगा? मैं English सीखता तो था, क्या होगा दोस्तों? ये ता, तो और था आ गया। मैं English सीखता तो था, हाँ, I did learn English, क्या होगा दोस्तों? I did learn English. अब मैं आपको बहुत सारे एग्जाम्पल्स बताता हूँ, ठीक है ना दोस्तों, क्योंकि बिना एग्जाम्पल्स के हम लोग कुछ नहीं कर सकते हैं। एग्जाम्पल, मैं आपके लिए झूठ बोलता तो था, मैं आपके लिए झूठ बोलता तो था, क्या होगा दोस्तों सोचिए, आपका टाइम चालू होता है। मैं आपके लिए झूठ बोलता तो था, हाँ जी दोस्तों, इसका होगा I did tell a lie for you, I did tell a lie for you. वह नदी में तैरती तो थी, वह नदी में तैरती तो थी। सोचिए क्या होगा, स्कैन करिए अपने आप को। वह नदी में तैरती तो थी। हाँ जी दोस्तों, वह नदी में तैरती तो थी। गुड दोस्तों, she did swim in the river, she did swim in the river. Okay दोस्तों, बच्चे क्लास में शोर मचाते तो थे। बच्चे क्लास में शोर मचाते तो थे। क्या होगा दोस्तों, सोचिए, बच्चे क्लास में शोर मचाते तो थे। हाँ जी दोस्तों, children did make noise in the class, children did make noise in the class. Students class में न्यूज़पेपर पढ़ते तो थे। स्टूडेंट्स क्लास में न्यूज़पेपर पढ़ते तो थे। हाँ जी दोस्तों, students did read newspaper in the class. मैं पूजा करता तो था, मैं पूजा करता तो था। तो क्या होगा दोस्तों, मैं पूजा करता तो था। हाँ जी दोस्तों, I did worship, I did worship. बोलने में अजीब लग रहा है, लेकिन एडवांस ग्रामर है, एडवांस ग्रामर में sentences डिफरेंट होते हैं। बच्चे नकल करते तो थे, बच्चे नकल करते तो थे। क्या होगा दोस्तों, चिल्ड्रन did copy या चिल्ड्रन did cheat. मैं स्वच्छ पानी पीता तो था, मैं क्लीन वाटर पीता तो था। क्या होगा दोस्तों, हाँ जी दोस्तों, I did drink clean water, I did drink clean water. They did burn the crackers. English to Hindi, they did burn the crackers. क्या होगा दोस्तों, they did burn the crackers. हाँ जी दोस्तों, वे लोग पटाखे जलाते तो थे, वे लोग पटाखे जलाते तो थे। I did repair the fan, I did repair the fan. सोचिए क्या होगा दोस्तों, I did repair the fan. हाँ जी दोस्तों, मैं पंखा सुधारता तो था, रिपेयर करता तो था। ओके दोस्तों, she did close the gate, she did close the gate. क्या होगा दोस्तों, she did close the gate. हाँ जी दोस्तों, वह दरवाज़ा बंद करती तो थी। I did use mobile during the class, I did use mobile during the class. हाँ जी दोस्तों, मैं क्लास के दौरान मोबाइल यूज करता तो था। Children did, children did smoke and drink. ये सिर्फ सेंटेंस है दोस्तों। Children did smoke and drink in their dreams. बच्चे सपनों में स्मोक और ड्रिंक करते तो थे। I did go for morning walk, I did go for morning walk. क्या होगा दोस्तों, हाँ जी, I did go for morning walk, मैं मॉर्निंग वॉक में जाता तो था। ओके दोस्तों, आज के लिए इतना, मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद।